दिवाली पर एसी सुन्ट वाले गनेश जी लाए वास्तु दोस होगा दूर गर का महल बनेगा खुशनुमा धन लाप के भी हो सकते हैं संकेत दिवाली को त्योहार है बरत के लगबग हर गर में गनेश जी की मूर्ति की स्थापना की जाएगी आज हम आपको बता रहे हैं कि इसलिक की मूर्ति खरित्य समय आपको उर सूढ़ की दिशा अवस्य देख ले गनेश जी की सूणध दाई अथ्वा बाय की सरफ है और अपनी आवस्तुमा यह क्या करें जिसा की सभी जानते है कि बगवान स्री गनेश सुक समरूदी के जिवता है और उनकी रूपा से जीवन के सभी कार्या बीना किसी बादा के पूरे हो जाते है इसलिए लोग गर के मंदिर में बगवान गनेश जी की मूर्ती रखते है यूतर गनेश जी की सुन्ड को लेकर अलग-अलग दर्म में अलग-अलग दर्नाय है जब भी आप गर में गनेश जी की मूर्ती स्थापित करें तो ध्यान रखे कि गनेश जी की सुन्ड बाई हाथ की और होनी चाहिए मना जाता है कि एसी मूर्ती गर में सकरात्मक बनी रहती है और जीवन में सुक समरुद्धी आती है आप गर में सीधी सुन्ड वाले गनेश जी की मूर्ती स्थापीत कर सकते है एसी मूर्ती से गर का महौल खुसनोमा रहता है और शांती बनी रहती है